हेलो वेलकम टो माई करेर पार्सला फ्रेंज नीट अपडेट बहुत थी अभी एक लेटेस्ट इंफॉर्मेशन आई है एंटी की तरफ से जिसमें यह बताया गया है कि अब जो टाइब ब्रेकिंग है पहले जो नियम थे वो अब चेंज हो गए इसका मतलब यह है कि आप कितन जादा है अगर इस तरह से आपके टाइब ब्रेकिंग में कोई ऐसा रिजल्ट आया हुआ है तो उसका हर हाल में जो फैसला करेगा वो कंप्यूटर करेगा इसलिए आप इस चीज़ से अब बिलकुल ही बेख़वर मत रहिए कि आपकी मेहनत का अफल आपको वैसे ही मिलेग कि नहीं मिलेगा यह गैरेंटीड नहीं है क्योंकि अब तो यहां कंप्यूटर बाबा आ गए तो पहले जो नियम था फ्रेंड्स जो रूल्स थे उसमें टाइब रेकिंग में यह होता था कि जितनी नेगेटिव मार्किंग जिसकी ज़्यादा होती थी उसके मार्क्स या र राइंक बिलो होता था अब वो रूल 2023 तक ही था 24 यानि इस साल में अब सिच्वेशन चेंज हो चुका है यह भी बताई गई है कि जो आपका सीक्वेंस अब सब्जक्ट लिया जाएगा मार्क्स के अधार पे उसमें नमबर वन बायो होगा नमबर टू केमिस्ट्री होगा और फिर फिजिक्स होगा तो फिर इसमें जिस हिसाब से माक्स आपके आए हुए है और कहीं अगर आपका हो गया है दो बच्चे एक जैसा माक्स ला रहे हैं तो उसकेस में अब रोल टेक्लोजी का है कंप्यूटर उसको डिसाइड करके बताएगा कि कौन सा बच्चा उपर के लिए यही प्रोविजन रखने जा रहा है तो लेटेस्ट अपडेट ऑन नीट 2024 अप्लिकेशन से लेकर अड्मिशन तक प्लस आपका जितने भी काउंसिलिंग एसिस्टेंस है उसके लिए माई करियर पारशाला एसिस्टेंस देती है और आपके रैंक के हिसाब से मिल सकता है इसके सर्विस के लिए आप हमें कॉंटक्ट करिए और देगन नमर्स पर फोन करिए लेटेस्ट अपडेट ऑन नीट के लिए माई करियर पारशाला चैनल सब्सक्राइब करना मत बूले क्योंकि इससे ज्यादा करेक्ट एंड टांस्परेंट इंडिफॉमेशन आपको किसी चैनल पर नहीं मिलेगा थैंक इस सो मच पर वाचिंग